नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका SHIV sir PCS class पर। जैसा कि आप सबको मालूम कि हमारे इस चैनल के माध्यम से विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी करवाई जाती है, उसी क्रम में आपका जो 10,000 प्लस क्वेश्चन की श्रृंखला को प्रारंभ किया गया था, जो कि आपके UPSSSC के किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे वो पेट का हो, चाहे लेखपाल का हो, चाहे जूनियर असिस्टेंट का हो, ठीक, चाहे एसएससी का कोई एग्जाम हो, चाहे आरआरबी का ग्रुप डी, एनटीपीसी इत्यादि एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक, तो इस श्रृंखला का पहला पार्ट हो चुका है जिसमें हम लोगों ने टॉप 30 क्वेश्चंस को देखा है। तो इसी का आज श्रृंखला का दूसरा पार्ट है, इसमें भी हम लोग 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ठीक है, तो चलिए प्रारंभ करते हैं हम लोग आज के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। उसके पहले जो भी मित्र या जो भी व्यूअर चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको समय से मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए प्रारंभ करते हैं हम आज की क्लास। आपका पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए, किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? तो किसने की थी? राज समिति ने। राज समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने के लिए बोला था। ठीक है, चलिए यही पूछा गया है आपसे। पहला क्वेश्चन होता है हमारा। दूसरा क्वेश्चन, ब्याज दर नीति किस आर्थिक नीति के अंतर्गत आती है? तो आपका ब्याज दर नीति मौद्रिक नीति के अंतर्गत आता है। ठीक, चलिए इकोनॉमिक्स का प्रश्न है। आइए अगले चलते हैं हम अगले प्रश्न पे। कर सुधार समिति टैक्स रिफॉर्म्स कमेटी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो आपको मालूम है कर सुधार समिति जो बनी थी उसकी अध्यक्षता किसने किया था? राजा चलैया को। ठीक, तो राजा चलैया को अध्यक्ष नियुक्त किया गया था किसका? कर सुधार समिति का। देखिए सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और अक्सर एग्जाम में आए जाने वाले प्रश्नों को ही आपको कराया जा रहा है। ठीक है, आइए, विटामिन B12 में कौन सी धातु विद्यमान होती है? Most important question. तो आपका विटामिन B12 में क्या होता है? कोबाल्ट होता है। ठीक, आइए आज के पांचवें प्रश्न पे चलते हैं। वायुमंडल में कौन सी निष्क्रिय गैस सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? बताइए। आर्गन। वायुमंडल में निष्क्रिय गैस का देखिए पूछा है आपको, गैस केवल नहीं दिया गया है। अगर केवल गैस पूछता तो आंसर कुछ और हो जाता। निष्क्रिय गैस सबसे ज़्यादा कौन सी पाई जाती है वायुमंडल में? आर्गन। ठीक है, चलिए हम चलते हैं आगे। आज का हमारा अगला प्रश्न, कठोर शारीरिक श्रम करने वाले श्रमिकों की हथेलियों तथा तलवों की त्वचा मोटी हो जाने का क्या कारण है? तो आपका मोटा जो देखिए कठोर श्रम करते हैं उनके हथेली के तलवे और पैरों के तलवे मोटे हो जाते हैं। वो क्यों होते हैं? मोटा अवत्वक ऊतक के कारण। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। परमाणु पाइल का प्रयोग कहाँ होता है? किस चीज़ का प्रयोग? परमाणु पाइल। तो आपका परमाणु पाइल का प्रयोग नाभिकीय विखंडन के प्रचालन में किया जाता है। कहाँ पे किया जाता है? नाभिकीय विखंडन के प्रचालन में। ठीक, आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? क्या पूछा गया है? सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? तो आपका है प्रकाश के नीले और लाल क्षेत्र में चलता है सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको नोट कर लीजिए आप। ठीक, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? बताइए। 5। संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्यों की संख्या क्या है? 5। और अस्थायी सदस्यों की संख्या यदि पूछा जाए आपसे तो कितने होते हैं? 10 होते हैं, जो कि प्रत्येक 2 वर्ष पे चेंज होते रहते हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। एड्स वायरस क्या है? तो आपका एड्स वायरस एक सूची RNA है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? राणा कुंभा ने। ठीक, आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। भारत में प्रथम सूती कपड़े का कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? तो आपका भारत में प्रथम सूती कपड़े का कारखाना बम्बई में स्थापित किया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भगवान बुद्ध अपने प्राण कहाँ त्यागे थे? तो आपको मालूम है कि भगवान बुद्ध ने कुशीनगर में अपने प्राण को त्यागा था। ठीक, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? कुशीनगर। अगला प्रश्न देखिए, प्रक्षेपास्त्र का विकास किसने किया था? तो आपका प्रक्षेपास्त्र का विकास किया था बर्नहर वान वान ने। ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी नोट कर लीजिए। प्रक्षेपास्त्र का विकास बर्नहर वान वान। आइए अगला क्वेश्चन, पीसी में प्रयुक्त होने वाली एकीकृत परिपथ जिसे आप क्या कहते हैं? इंटीग्रेटेड सर्किट, प्रौद्योगिकी विकास के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो आपके जैक किल्बी थे। जैक किल्बी को आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट के विकास के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, आइए आगे चलते हैं हम। अगला प्रश्न है हमारा, मौद्रिक नीतियाँ किससे कम प्रभावी हो जाती हैं? ठीक, आपकी मौद्रिक नीति जो बनाई जाती है वो कब कम प्रभावी हो जाता है पूछा गया है। तो कम प्रभावी हो जाता है जब समानांतर अर्थव्यवस्था व काला धन हो। ठीक, जब उसके समानांतर कोई और अर्थव्यवस्था चलाने की कोशिश किया जाए या काला धन हो वहाँ, तो आपकी मौद्रिक नीतियाँ कम प्रभावी हो जाती हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में आबादी की जनगणना कितने दिनों के बाद की जाती है? बताइए। 10 साल बाद जनगणना की जाती है भारत में। ठीक, पिछली जनगणना कब हुई थी? 2011 में। अगला कब होगा? 2021 में। ठीक, इससे रिलेटेड आप और क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। और पहली जनगणना कब हुई थी बताइए? पहली जनगणना आपका हुआ था 1972 में। और नियमित रूप से पहली जनगणना कब हुई थी? 1981 में। नियमित का मतलब कि जब से प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल पे होने लगा आपका, तो 81 से प्रारंभ हुआ था। ठीक, जबकि सबसे पहली जनगणना आपका 1972 में हुआ था। चलिए, जब किसी वस्तु की कीमत गिरती है तो हम क्या आशा कर सकते हैं? तो बताइए। देखिए, जब किसी वस्तु की कीमत गिरेगी तो उसकी मांग बढ़ने की उम्मीद होती है। ठीक, चलिए, सत्यम का विलय किस कंपनी के साथ किया गया? तो आपको मालूम है कि सत्यम कंपनी का विलय टेक महिंद्रा ने किया था, उनका अधिग्रहण। ठीक, तो सत्यम का विलय आपका होता है टेक महिंद्रा से। ठीक, आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत? राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत का विचार भारतीय संविधान के निर्माताओं द्वारा कहाँ के संविधान से लिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो यह आपका आयरलैंड के संविधान से लिया जाता है इसको। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लोकसभा का कार्यकाल अब तक कितनी बार 6 वर्ष तक बढ़ाया गया? ठीक, आपको मालूम है कि लोकसभा का कार्यकाल कितना वर्ष डिसाइड है? 5 साल, जबकि 6 साल किसका होता है? राज्यसभा का। लेकिन एक बार ऐसा भी आया था जब लोकसभा के कार्यकाल को बढ़ाकर 5 की जगह कितना कर दिया गया था? 6 वर्ष का। कब ये किया गया था? 1976 में। भी पूछा जा सकता है आपसे सन, तो इसको भी आप देख लीजिएगा। ठीक, आइए, छाया मंत्रिमंडल की रीति कहाँ शुरू की गई थी? तो आपका छाया मंत्रिमंडल की रीति ग्रेट ब्रिटेन, इंग्लैंड से चालू किया गया था। ठीक है, आइए, सरकारिया आयोग का गठन किस विषय पर रिपोर्ट देने के लिए किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो आपका सरकारिया आयोग केंद्र राज्य संबंध के लिए बनाया गया था। ठीक है, आइए, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? तो आपका मौलिक कर्तव्य संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 51 क में। 51 नहीं कहेंगे आप, संविधान का अनुच्छेद 51 क मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। ठीक, आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्रामीण बैंकों पर कार्यकारी समूह की सिफारिशों के फलस्वरूप शुरू में 5 ग्रामीण प्रादेशिक बैंक किस वर्ष स्थापित किए गए थे? तो पहली बार ग्रामीण बैंक की स्थापना कब किया गया था? 1975 में, यही आपसे पूछा गया है। ठीक, चलिए हम आगे चलते हैं।
अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव स्वीकार किया गया था? तो आपका पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था आपका 1929 में लाहौर सत्र के दौरान। ठीक, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। कुषाण काल में भारतीय और ग्रीक शैली के मिश्रण से विकसित कला शैली को किस नाम से जाना जाता है? ठीक, तो भारतीय और ग्रीक शैली के मिश्रण से जो आपका निकलता है शैली, वो गांधार कला शैली है। ठीक है, चलिए, क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ का था? क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ का था आपका? स्पेन का निवासी था वो। ठीक, अगले प्रश्न पे चलिए। सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम क्या था? तो सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम मोहम्मद बिन कासिम था। ठीक, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं हम। अगला प्रश्न है आपका, चीन की मुक्ति के समय चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अध्यक्ष कौन था? तो आपका चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अध्यक्ष कौन था? माओ जिंडोंग। कब? चीन की मुक्ति के समय। ठीक, चलिए आगे चलते हैं हम। चलिए, आज का हमारा 30 प्रश्न यहाँ पे समाप्त होता है। ठीक, इसको आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, और जैसा कि मैंने बताया है कि आप पढ़ते समय देख लिया करिए, क्वेश्चन आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट लगे कि हमको बिल्कुल नहीं आ रहा है, इसको हम नहीं पढ़े हैं, ठीक, उसको आप नोट, ठीक, जिससे कि आपको बाद में रिवाइज करने में आसानी होगी। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।